जब भी हमारे पास कुछ पैसे इकट्ठे हो जाते हैं तो हम उन पैसों को इन्वेस्ट कर देते हैं। इन्वेस्टमेंट अलग अलग तरह की होती है, लेकिन अगर सबसे सिक्योर और सबसे कॉमन इन्वेस्टमेंट की बातें करें तो वो होती है बैंकों में खोले जाने वाले Fixed Deposit. हम में से करीब, मैं तो कहूँगा हंड्रेड परसेंट लोगों की ही पहली इन्वेस्टमेंट जो होती है, अगर हम सिक्योर और सेफ इन्वेस्टमेंट को अगर की अगर बातें करें तो वो होती है बैंकों में खोले जाने वाले Fixed Deposit. हम में से बहुत सारे लोगों ने बैंकों में अभी तक अपनी Fixed Deposit, एक ना एक तो Fixed Deposit अभी तक खोली रखी है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा बैंकों में जो हम Fixed Deposit खोलते हैं उसकी तीन ऐसे फ़ायदे जिनको जानकर आपको लगेगा कि हाँ मैंने सही डिसीजन लिया एक Fixed Deposit खोलकर, और तीन ऐसी मतलब ड्रॉबैक्स जिनको बारे में शायद आपको पता नहीं होगा, क्योंकि मेजोरिटी ऑफ पीपल सोचते हैं कि बैंकों में जो हम Fixed Deposit खोलते हैं उन पर कुछ भी ड्रॉबैक नहीं होते। ड्रॉबैक्स मतलब बाधाएं। तो बहुत सारे लोगों को शायद ये पता ही नहीं होगा कि जो भी हम Fixed Deposit खोलते हैं बैंकों की उनमें भी कुछ बाधाएं होती है। तो आज की वीडियो को देखकर आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Biraj और आपका स्वागत है मेरे चैनल biraj ki baatein में। तो चलिए आज की वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं बैंकों में खोले जाने वाले Fixed Deposit के Benefits के बारे में। मेनली तीन Benefits है और ये तीनों Benefits ही पूरी की पूरी जितने भी Benefits है उनको अपने आप में संभाल लेती है। जो पहला बेनिफिट है वो है protection in the form of deposit insurance cover. हम सभी को पता है हम जितने भी पैसे बैंकों में इन्वेस्ट करके रखते हैं या फिर बैंकों में इकट्ठा करके रखते हैं तो उसमें एक insurance प्रोवाइड करती है government of India. At present ये जो insurance कवर है ये पाँच लाख रुपये है। इसका मतलब ये हुआ बैंकों में हमने जितने भी पैसे इकट्ठे करके रखे हैं, चाहे वो सेविंग अकाउंट में हो या फिर Fixed Deposit करके रखी हो या फिर रिकरिंग डिपॉजिट करके रखी हो, तो उनमें पाँच लाख रुपए तक अगर बैंक बैंकरप्ट हो जाती है तो government of India as a insurance हमें पैसे लौटा देगी और ये लिमिट पाँच लाख है। तो यहाँ पर अगर आपकी जो भी इन्वेस्टमेंट है, जो भी Fixed Deposit है वो पाँच लाख से नीचे है तब तो आपके लिए काफ़ी प्रॉफिटेबल है, आपको चिंता की कोई जो बात नहीं है। आपने जितने भी पैसे इन्वेस्ट किए हैं वो पूरे के पूरे पैसे अंडर एनी सर्कमस्टेंसेस तो आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लौटा ही देगी, अगर भगवान ना करे आपकी जो भी बैंक है वो बैंकरप्ट हो जाती है तो। लेकिन अगर आपकी इन्वेस्टमेंट पाँच लाख से ऊपर है तो उस पर क्या, तो यहाँ मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ। अगर आपके पास पाँच लाख से ऊपर की Fixed Deposits है तो मेरी हिसाब से आपको एक या दो अलग-अलग बैंकों में जाकर पाँच लाख से नीचे Fixed Deposit खोलनी चाहिए, क्योंकि एक बैंक आपको सिर्फ पाँच लाख तक ही insurance कवर प्रोवाइड करती है। लेकिन अगर आपके पास दस लाख रुपए है और आपने दो बैंकों में जाकर पाँच पाँच लाख रुपए इन्वेस्ट की है तो दोनों ही बैंक आपको पाँच पाँच लाख की कवर प्रोवाइड करेगी। तो ये एक ट्रिक है, बहुत सारे लोग आपको नहीं बताएंगे, लेकिन अगर आप इस, इस ट्रिक को फॉलो करेंगे तो आपके पैसे हंड्रेड नहीं थाउजेंड परसेंट सिक्योर हो जाएगी पूरी की पूरी insurance कवर को क्लेम करने के लिए। Fixed Deposit की दूसरी बेनिफिट है एश्योर्ड रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट।
आपकी जितनी भी इन्वेस्टमेंट है उस पर जो रिटर्न है वो एश्योर्ड होती है। आप जब भी एक Fixed Deposit खोलते हैं किसी भी टेन्योर के लिए तो फॉर एवरी टेन्योर बैंक आपको एक interest rate provide करती है, छः परसेंट, सात परसेंट, आठ परसेंट, पाँच परसेंट। और आपकी जो भी Fixed Deposit है उस टेन्योर पर चलते समय आपकी जो भी interest rate at the time of opening of आपका जो भी अकाउंट है वो पूरी की पूरी टेन्योर में सेम रहता है। मतलब आपने पकड़ लीजिए एक पाँच साल की Fixed Deposit खोली और खोलते समय बैंक आपको पाँच सालों के Fixed Deposit पर सात परसेंट रिटर्न दे रहा है। अब एक साल बाद जो बैंकों की Fixed Deposit की interest rate है वो घट गई, से पाँच साल की Fixed Deposit अभी पाँच परसेंट होगी, लेकिन आपने चूंकि सात परसेंट पे Fixed Deposit खोली है तो आपको आपकी पूरी टेन्योर पर सेवन परसेंट ही मिलेगी। तो आपकी जो भी इन्वेस्टमेंट है उस पर जो रिटर्न है वो एश्योर्ड हो जाती है पूरी की पूरी टेन्योर में। हाँ, आपकी जब भी पाँच साल पूरे हो जाएंगे और फिर से रिन्यू होगी तो उस समय रिन्यूअल के समय जो भी interest rate होगी वो interest rate आपको बैंक प्रोवाइड करेगी, लेकिन आपके अकाउंट खोलते समय जो भी interest rate है वो पूरी की पूरी टेन्योर में सेम रहेगी, चाहे interest rate बढ़े या फिर interest rate घटे पूरी की पूरी टेन्योर के, के बीच में, उससे आपको कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा। और जो Fixed Deposit की तीसरी बेनिफिट होती है वो है लोन फैसिलिटी की। आप अगर किसी भी बैंक में जाकर Fixed Deposit खोलते हैं तो आपकी Fixed Deposit पर हर बैंक आपको लोन फैसिलिटी प्रोवाइड करती है, जिसे हम कोई कोई बैंक ओवरड्राफ्ट लोन कहते हैं, कोई कोई बैंक लोन अगेंस्ट एफडी कहती है, कोई कोई बैंक टर्म डिपॉजिट लोन कहते हैं। नाम अलग अलग है लेकिन काम सभी का एक ही होता है। आपने जो अपनी Fixed Deposit पर जितने भी पैसे इन्वेस्ट किए हैं तो उस पर आपकी इन्वेस्टमेंट की 80 टू 90 परसेंट अमाउंट तक आपको लोन फैसिलिटी मिल जाती है। कोई कोई बैंक आपको 80 परसेंट प्रोवाइड करेगी, कोई कोई बैंक 90 परसेंट प्रोवाइड करेगी, लेकिन आपकी जो भी एफडी है उसके अगेंस्ट में आपको लोन फैसिलिटी मिल जाती है। और लोन फैसिलिटी की जो भी interest rate होती है वो आपकी एफडी पर मिलने वाले, Fixed Deposit पर मिलने वाली interest rate की जो एक या दो परसेंट अधिक होती है। मतलब आप, आपकी Fixed Deposit पर अगर आपको सेवन परसेंट interest rate मिल रहा है तो आपकी जो भी लोन होगी उस पर आपको सेवन प्लस वन परसेंट यानी कि एट परसेंट interest rate पे करना पड़ेगा। और जो भी आपकी लोन होगी उस लोन को आपको जो भी Fixed Deposit है उसकी मैच्योरिटी होने से पहले क्लोज करना ही है, और अगर आप नहीं करेंगे तो at the time of maturity of your fixed deposit आपकी लोन को एडजस्ट करके ही बैंक आपकी मैच्योरिटी अमाउंट क्रेडिट करेगी आपके अकाउंट में। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। इन तीन मेजर Benefits के साथ साथ आपको कुछ मिसलेनियस बेनिफिट भी मिल जाती है, जैसे कि आप अपनी एफडी के अगेंस्ट में क्रेडिट कार्ड फैसिलिटी भी ले सकते हैं, अपनी के जो भी एफडी है उसको प्री मेच्योर विड्रॉल के तौर पर भी ले सकते हैं। तो ये सब मिसलेनियस Benefits है, ये आपकी मेजर Benefits नहीं है। लेकिन अगर मेजर Benefits की बातें करें, ये जो मैंने ऊपर तीन Benefits बताए हैं यही तीनों Benefits आपकी मेजर Benefits होती है किसी भी Fixed Deposit की। अब चलिए बातें कर लेते हैं Fixed Deposit की ड्रॉबैक्स यानी कि कॉन्स के बारे में। Fixed Deposit में मेनली दो ही कॉन्स होते हैं। पहला जो कॉन है वो है इसकी टैक्स लायबिलिटी।
बैंकों में खोले जाने वाले Fixed Deposit पर हमें किसी भी प्रकार की टैक्स रिबेट नहीं मिलती है। हम जितने भी पैसे को इन्वेस्ट करते हैं उस पर ना तो हमें टैक्स की अंडर एट्टी सी कोई टैक्स रिबेट मिलती है और जो भी अमाउंट एज ए इंटरेस्ट हमें मिलती है at the time of maturity उस अमाउंट पर भी हमें इनकम टैक्स पे करना पड़ता है। तो अगर टैक्स लाइबिलिटी की बातें करें तो बैंकों में खोले जाने वाले Fixed Deposit आपके लिए एक अच्छा इन्वेस्टमेंट सोर्स नहीं है। हाँ, बैंकों में कुछ ऐसी Fixed Deposit भी होती है जो टैक्स सेविंग Fixed Deposit होती है, लेकिन ये सिर्फ टैक्स सेविंग Fixed Deposit होती है और उन Fixed Deposit पे बहुत सारे Restriction लगे होते हैं। इसके बारे में मैं यहाँ बात नहीं करूँगा। और जो दूसरी ड्रॉबैक है, जो दूसरी क्रॉन है, वो है बैंकों में जो Fixed Deposit खोलते हैं उस पर हमें प्री मेच्योर में, में विड्रॉल की फैसिलिटी तो मिल जाती है, लेकिन प्री मेच्योर विड्रॉल के साथ साथ बैंक हमसे एक भारी पेनल्टी भी चार्ज करती है। और ये भारी पेनल्टी हमारी जो भी मैच्योरिटी अमाउंट है उस पर तो लगी जाती है, प्लस जो भी इंटरेस्ट है उस पर भी लगी जाती है। इसके बारे में मैंने एक वीडियो बना रखी है, नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा उस वीडियो के लिए, आप जाके देख लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा किस हिसाब से बैंक प्री मेच्योर पेनल्टी काटती है अगर आप अपने Fixed Deposit को अब मैच्योर होने से पहले ही तोड़ देते हैं। तो तो मेनली यही दो ऐसे ड्रॉबैक है जो बैंकों की Fixed Deposit पर लगी रहती है। हर एक बैंक की हर एक Fixed Deposit पर ये दो जो ड्रॉबैक है ये लगी हुई रहती है, एक टैक्स की ड्रॉबैक और दूसरी प्री मेच्योर पेनल्टी की ड्रॉबैक। तो मेनली यही थी बैंकों की Fixed Deposit की तीन ऐसी Benefits जिसके बारे में जानना आपके लिए ज़रूरी है। और मुझे लगता है आप में से बहुत सारे लोग जानते भी होंगे, इसीलिए बैंकों में जाकर Fixed Deposit खोलते हैं। लेकिन जो दो ड्रॉबैक्स मैंने बताई उसके बारे में भी आपको जानना ज़रूरी है, क्योंकि ये भी आपको काफ़ी हेल्प करेगी आपकी इन्वेस्टमेंट प्लानिंग करने में। आशा है इस वीडियो को देखकर आपको कुछ नया इन्फॉर्मेशन मिला होगा, और अगर मिला है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, जिससे कि मेरे ऐसे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास मिल जाया करेगी। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.